Hello everyone, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको provide कराता है high quality education, वो भी बिल्कुल free of cost. Kindergarten से लिखे class 12 तक की, CBC board के courses के साथ साथ, आपको other state board के भी courses available है in Hindi medium, जैसे की UP board, Bihar board, Delhi board के courses, proper systematic way में. कोई दिक्कत परिशानी आपको नहीं होगी, daily practice sets के questions भी मिलेंगे, practice भी करते जाएगा, e-books और e-notes की link आपको description box में available है, तो भटकने की बात नहीं बनती है. आज हम क्या करने वाले हमारा नया chapter, chapter 5 हम क्या करेंगे, start करेंगे. जो हमारा बड़ी ऐसा chapter है, chapter 5 उसकी शुरुवात करने वाले है, chapter क्या ये देख रहे हो आप, water, पानी दिख रहा है, कुसमें पानी, water, water के बारे हम पढ़ेंगे. लास्ट जो हमारा chapter था, वो air का था, पूरी air की हमने layers पढ़ी थी, क्या air की importance है, है ना जो हम बोलते हैं, atmosphere, basically हमने पढ़ा था, उसमें gases थी इतनी important, important, जो हमारे earth को protect करती है, जो हमारी life के existence के बहुत important है, सब कुछ हमने देखा था, air pressure के बारे में हड़ चीज दानी थी, अ फटाफट से like कर दो और share कर दो, फटाफट से क्या कर दीजे, like कर दीजे और share कर दीजे, जल्दी जल्दी से, ठीक है, क्या करना है आपको like कर देना है और share कर देना है, जल्दी जल्दी से, उसके बाद chapter को overview हम क्या करते हैं, बहीं, शुरुवात करते हैं, ठीक है, चल्दो So, क्या देखेंगे हम? Introduction देखेंगे Introduction थोड़ा बहुत brief उसके बारे में जानेगे जो chapter है उसकी जो शुरुवात है क्या हम पढ़ने वाले किस बारे में है वो हम देखेंगे वो देखने के बाद हम क्या करेंगे उसके बाद हम distribution of water bodies Water bodies का distribution हमें पता है कि हमारे औरत में बहुत सारा water है बहुत जादा पानी है हमारे औरत में ठीक है, okay कितना percentage है कोई मुझे बताएगा कोई मुझे एक comment में बताने कि थोड़ी सी महनत उठाएगा जहमत उठाएगा कि मुझे बताएगा हमारे औरत में कितना percentage water है ठीक है अब जितना पॉटेज वॉटर है उसमें से समझो 97% 0.2 something कुछ कितना है ओशन के पास है किसका पॉटर है ओशन का वॉटर है क्लियर ओशन का वॉटर है उसके बाद कुछ पॉटर क्या है हमारा फ्रेश वॉटर ग्राउंड वॉटर इसमें है ठीक है फ्रेश वॉटर की बात करें तो हमारे पॉस लगबग इतना यह इतना पॉसंट है कितना यह क्या है हमारा फ्रेश वॉटर तब ही तो हम कहते हैं, पानी बचाओ, वही बचाओ, वाटर बचाओ, और ओशन ऑटर कित्त है, जो ओशन ऑटर है, वो है हमारा 97.2% something, ocean water हमारा 92.7% something है चलो ठीक है लेकिन हम ocean water को use नहीं कर सकते हैं फिर हम क्यों कहते हैं जब ocean में इतना सारा पानी है फिर हम क्यों इतना रूते रहते हैं टेंशन लेते की पानी को waste मत करो water pollution मत फैला इसा हम क्यों कहते हैं reason क्या reason इसके पीछे का क्यों कि जो ocean water है कैसा salty water hai Salty water या Saline water हम दो है clear Salty water या Saline water ये हम कहतें मतलब खारा पानी है नमक है अब जिस कर सकते हम अपने जो है अग्रिकल्टर परपस के उज नी कर सकते हैं खेत खराब जाएंगे ना हम पी सकते ना हम वैसे भी उसकर सकते तो हमें फिर किसकी जरुवत है ऑब्विस्ली फ्रेश वाटर की जो हमें ग्राउंट या लेक्स इसके थू मिल जाता है लेक्स वगेरा में reverse में मिल जाता है वो भी कितना है सिर्फ इतना है लिए पाणी है को हम यूस कर सकते हैं छिसको हम मोलते merciful कह लिए जह लीज काम का है इसलिए तो हम कहते है water को क्या को जरूरत है बचाने की इतनी ज़हारवत है ठीक है तो water का distribution दिखेंगे लिए water bodies का distribution देखेंगे water bodies हम इसके बाद ocean का circulation देखेंगे तो क्या होती है यह मैं आभी नहीं रिवील करूंगे यह जब हम chapter पढ़ेंगे तब देखेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे वही जैसा होता है pattern NCRT solutions करेंगे फिर multiple choice questions करेंगे उसके बाद most important questions 10th chapter का complete revision हम करेंगे ठीक है बढ़िया है सब यही करना है कोई दिक्कट परिशानी तो नहीं है इसमें आपको अच्छा यह बताओ अभी तक आपने like किया की नहीं किया अब आगे बढ़ते अब यह तो हमने कर लिया असके बाद हम क्या दिखेंगे चाप्टर का introduction देखेंगे है ना इसकी पैटरन समझ लिया जो हमेशा होता है इस बाट नहीं चीज के देखो यह चीज इतनी चीज तो सब जगे सेम है करनी है जरूरी है और यह चीज तो भई शुरू के लिए बहुत जरूरी है वो जो की हर चाप्टर में अलग-अलग मिल यह चाप्टर के बारे में सोचते हो पानी के बारे में सोचते हो तो वाट इमेजिस कम तू यह माइंड है ना जब आप वार्टर के बारे में सोचते हो तो कुछ तो इमेजिस आपके माइंड में आती हो कि क्या इमेजिस आती हो यू यू तिंक आफ रिवर्स दे वाटर फ सबस्क्राइबस एक्राइबस थैज़ आप हाँडिकों मैंने विद्टर सब्सक्राइब लिए टायका मैं यह रिचाएगा तो इन नलों से पानी हो दिख जाएगा है तो यह सब मैंडेकि सबके अपने माइड में अपने चीज़े आएंगे, किसे के माइड में रिवर आएगा, किसे के माइड में सी आएगा, ओशन आएंगे, हैना, पॉंट आएंगे, लेक्स आएंगे या नॉमल ग्लास और लाजाएगा कि लेक्ना में वाटर है By noon the puddles vanish Where does the water go? ठीक है? अब कहरें Children love to float paper boats in rain puddles जो rain puddles है ना जो rain water है उसमें क्या होता है? उसमें boat float होती है जो है boat तहरती है लेकिन जब rain होती ही तो उस ताइं पर पानी रहता है हम देखते हैं सडकों पर, roads पर पानी रहता है ठीक है तो हम बड़ी है ना हो चलाते हैं बड़ी है ना देखेंगे लेकिन कुछ ताइम बाद जब देखते हैं जब rain बंद हो जाती ही तो पानी फिर जाता का है वो वहीं क्यों नहीं रुका रहता? अगर यसे वहाँ बारिश होगी जहां मैं खड़ी हो वहाँ बारिश होगी नहीं होनी तो नहीं चीनी तो क्लास नहीं हो पाएगी अब बारिश होगी तो बारिश का पानी यहां है अब बारिश का पानी यहां है तो ठीक है चलो थोड़ी देर बाद जब हम देर हो जाएगी बारिश रूख जाएगी तो पानी जाता कहा है तो ही कहा है ना, by noon the puddles vanish दिन तक क्या हो जाए, टाइम तक क्या जो puddles है, जो हमें दिख रहा है पानी वो चला गया, where does the water go ये water फिर जाता कहा है the sun's heat causes evaporation of water in vapor, जो sun की heat होती है, जो क्या है, जो सूर की heat होती, सूर की गर्मी होती है वो क्या करती है, the sun's heat causes evaporation of water into vapor, जो क्या करती है evaporation को क्या करती, water को vapor में convert करती है, ठीक है बोले न, evaporation of water water का evaporation होता है, ये process आपको पता होती है, कि evaporation क्या होती है इसको किस में convert करती, vapor में convert करती है भाब जो बोलते ना ठीक है when the water vapor cools down it condenses and forms cloud अब जब water vapor उपर थंडी हो गई है न जब water vapor cool down होगी तो क्या होगी condense होगी क्या होगी थंडी होगी और condensed होगी है न एक खटा होगी condensed हो जाएगी और एक cloud का फॉर्म ले लेगी किसका फॉर्म ले लेगी बादल का फॉर्म ले लेगी मतलब जो droplets उपर गए वेपर के फॉर्म में वह खटा हो जाएगी ठंडी हो जाएगी ठंडी हो जाएगी तो एक cloud याने बादल का रूप लेगी जो हम देखते ना कि उपर रही जो water संकी हीट से गया संकी हीट से गरम हुआ उपर भाब बनके उड़ गया बादलो के फॉर्म में थंडा होके बादलो के फॉर्म में रहेगा अब जब क्लाउट हैवी हैवी हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा थोड़ी दिर बाद वो अब बरसने लगेगा पानी लिक्विड फॉर्म में हमें मिलेगा ठीक है क्लियर हुआ आया समझ में मतलब जो हम वाटर की बात कर रहे हैं कि रिवर वाटर या लेक वाटर हमारे माइन में जो भी वाटर का फॉर्म आये हम वो देखते हैं उसको देखने के बाद हम क्या करते हैं उसके बाद हम यह देखते हैं कि भाई फिर फिर वाटर क्लाउड बन जाता है ठं चलो From there it may fall on the land or sea in the form of rain, snow or sleet अब जैसे कि मैंने बताया क्या होता है उसके बाद जैसे बादल बन गए अब क्या होगा बारिश बारिश के फॉर्म में वो किरेगी बारिश के फॉर्म में मतलब लैइंड और सी में वो बरसता है पानी रेन होती ही रेन के फॉर्म में या तो हमें स्नूफॉल दिखेगा बर्फ अगेर अगेटी या सलीट चलियर दप्रोसस बाइविच वोटर कंटीनिवली चेंजिस इस फॉर्म और सर्कुलेट बिट्वीन ओशन, आट्मोस्फियर एंड लैंड as the water cycle क्या प्रोसस? ऐसि प्रोसस बाइविच वोटर कंटीनिवली चेंजिस इस फॉर्म जब वोटर क्या करता है? अपना फॉर्म चेंज करता रहता है और स्रकुलेट होता रहता है वोशन से अटमोसफियर से लैंड में तो उसको क्या बोलते water cycle, ठीक है हमें ocean में मिलेगा, फिर atmosphere में उपर, फिर नीचे land में तो इस circulation चलता रहता है, मलब आया, गिरा, फिर उपर गया, पानी rain के form में बरसा, बादलों से पानी बरसा है, snowfall हो इस तरीके से, फिर वो जो पानी है वो भाब बनके, वैपर बनके उप इवापरेशन के form में, यह क्या हो रहा है, इवापरेशन हो रहा है, ठीक है, यह ऐसे जा रहा है, cloud बनके, cloud बोल रहा है कि मैं खुश हूँ, उसके बाद cloud बोल रहा है कि अब मैं बहुत, मेरे जो अंदर जो ड्रॉपलेट से जो water vapor है, बहुत जादा है वही हो रही, मैं तो इसको बोल रहे है, precipitation, clear हुआ, यह evaporation, यह precipitation और यह condensation, बहुत important है, ध्यान से देखो, फिर से बताती हूँ, यह पहली process है, evaporation, उसके बाद यह हो रही, condensation, फिर precipitation, मतलब, मतलब क्या बोल रहे है, evaporation, precipitation और condensation, first, second, third, क्या हो रहा है, देखो, पानी, सूरी ने क्या करा, सू सूरज ने क्या करा, सन ने क्या करा, भाप बना के अपने पास उपर मतलब, उपर पानी जो है, भाप से उड़के ऐसे पानी, भाप बनके उपर जा रहे है, यह याने, evaporation की process हो रहे है, water vapor उपर इखटा होती जा रहे है, क्या बन गई है, वो बादल का, cloud का रूप ले लि तो rain के форм में ऐसे बरस रहे है, यहा रहे है, फिर नदियों में, तालावों में चला जा रहे है, ocean, sea में चला जा रहे है, तो यह precipitation की process है, मतलब यह evaporation की process हो रही है, यहां पर condensation हो रहा है, फिर उसके बाद precipitation अतलब पानी rain की, liquid form में यहा आ जा रहे है, gas के form में इसे गया, पर जेर पिर और में ब zijकारीहां इसे पइसे न हए mars उसके बाद लिक्वीड फॉर्म में दुभारा से आ गया क객 समयर डर्ती यह रिवर्से बने उसके बार वापिस रिवर पहा गया यह क्या होगी लेक्षिय स्तुत उपर गया, फिर आ गया, फिर उपर गया, फिर आ गया, cycle हो रही है, cycle ऐसी होती न, ऐसी होती की न होती cycle, चलो From there, it may fall on land or seen the form of rain, snow or slate, ये तो हमने देखा The process by which water continually change its form and circulates between ocean, atmosphere and land is known as the water cycle, देखो ये बड़ा important है, क्या होता है, इसको भी हमने पढ़ा था, क्या होती water cycle ऐसी process by which water continually changes, ऐसी process जिसके through water continuously change होता है अपना form change करता है और circulate होता है, किसके बीच में, ocean, atmosphere और land की बीच में ocean, atmosphere ऐसे हो रहा है, ocean, atmosphere, land, ocean, atmosphere ऐसे इस तरीके से process हो रही है उसी के बीच में जो water क्या है, circulate करें कि बहले कहां जाओ, तुम्हारे चक्करे मुझे बार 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 वही चक्कर काटने पढ़ रहे हैं इसको क्या बोलते हम water cycle, क्या बोलते हम इसको हम बोलते है water cycle, और अर्थ is like a terrarium, our earth is like a terrarium, यह terrarium क्या होता है, हमने artificial enclosure है, जिसमें हम house plants रखते हैं, घर के जो पौदे हैं, जो हम हाउस प्लांट्स रखते हैं, small house जो घर में जो पौदे प्लांट्स होते हैं, ठीक है, artificial, तो उसको बोलते terrarium, तो बोल रहा है हमारा जो अर्थ है वो terrarium जैसा है, the same water that that existed centuries ago still exists today, यह बहुत important है, इसको याद रखना क्या बात करें, कि यह बहुत important है कि जो water हमें सदियों पहले जित्ता था, जित्ता भी water सदियों पहले था, आज भी उतना ही water हमारे अर्थ में रहेगा, और आगे भी उतना ही रहेगा और ना कभी increase होता है यहीं दकिलना है तब ही कह रहे चाहत है तो यह सालों पहले एक्जिस्ट था वह अभीभी हमें मिलेगा जो वाटर सालों पहले एकपी सालों बाद कभी नहीं कोई हैं के समझ में हमें की नहीं ना जादा होगा अगीजिंग जो पर अगया होगा ना कम ना साथ, clear हुआ, आया समझ में, कोई confusion दिखकत तो नहीं है, आगे बढ़े, चलो The water used to irrigate a field in Haryana may have flowed down the Amazon river a hundred years ago, the major sources of fresh water are the rivers, ponds, springs and glaciers अब जो बोल रहे हैं कि जसे हम centuries अगों की बात करें थे ना, तो बोल रहे हैं, जो water use करते थे हम irrigation को, irrigation के लिए, field में irrigate करने के लिए, ठीक है, जैसे हरियाना में And many have flowed down the Amazon river a hundred years ago, जो कहां भय होगे भई, जो कहां रहा होगा, Amazon river, Amazon river बोलते है, rain forest वहां, river भी Amazon river, ठीक है तो वहां से इसी बहती होगी, इस तरीके से हमें हरियाना में जो पानी मिलता है, मतलब बता रहे है, जो पानी, जो river है कभी भई, वहां से जो पानी है, उसका वहां है, तो वह हमें हरियाना में भी मिलता होगा, जो हम use कर रहे हैं, मतलब मिला होगा, ऐसा मतलब आप समझो क पानी कभी ऐसानी कि इधर उदर जा रहे हो दी बात करें फ्रेश वा इसमें नमक रहता है जो ओशन बॉडी हो गई जो गई दो जी इसमें ईसमें वाटर रहता है अगर हम बात करें fresh water की यानि जो हमारे लिए useful है human use के लिए सही है तो यहां मिलता है हमें river, pond, spring and glacier यह किस के लिए human use किस के लिए human use के लिए clear The water of the ocean is salty or saline as it contains large amount of dissolved salt Most of the salt is sodium chloride or the common table salt that you eat sodium chloride यानि जिसका हम formula अगर आभी तो शायद हो सकता है अपने पढ़ा हो नहीं पढ़ा हो sodium chloride जिसका हम बहुते है na cl sodium chloride का क्या रहता है na cl मतलब sodium chloride यह तो चलो extra हम इसको जानने कि इसी ज़रूत नहीं है यह वो जो common salt है जो हम खाने माने में यूस करते है जो अभी बोलते है ममी सबजी में नमक कम है नमक ले कर आई हूँ बही तो यही नमक हमें यहाँ मिलता है salty water मिलता है the water of the ocean is salty or saline जो water है ocean का कैसा रहता है खारा रहता है क्यों क्योंकि इसमें large amount का dissolved salt रहता है क्या रहता है इसमें घुला हुआ नमक large amount of dissolved salt हमें यहाँ पे मिलेगा ठीक है और यह वही नमक है जिसको क्या बोल रहे है sodium chloride यह वही नमक है जो हम खाने पीने में यूज करते है commonly clear आया समझ में fresh water कहा है यह important जो मैं लिखा भी human use के लिए तो वो है rivers में, ponds में, springs में और glaciers में हमें मिलता है okay कोई confusion दिक्कत तो नहीं पानी क्या है ना minus होता है ना plus होता है जितना है उतना ही रहता है है ना इधर से उधर भैता रहेगा लेकिन पानी उतना ही है जितना सालों पहले हमें सदियों पहले मिला था वही सदियों बाद भी वही मिलेगा उतना ही पानी रहेगा सोचो हम जो उतना इतने सालों पहले ancient history जो पढ़ते हुए है मतलब इतिहास में जितना फानी रहा होगा, आज भी उतना ही पानी है हमारे पास, और आगे भी, जो हमें जब हम बोलेंगे, हमारे बार इंपढ़ेंगे कि यह तो उतने सालों पुराने थे, तो उनके टाइम में भी उतना ही पानी एग्जिस्ट करेगा, जितना आज कर रहा है एक फिगर वर्ल्ड के मेजर सी लेक्स और रिवर हना वर्ल्ड की मेजर सी लेक्स और रिवर यह देखो क्या क्या दख रहा है आपको कौन सी कौन सी रिवर दिख रही अच्छा आर लिख़ा एंसे एमेज़न तरीज़े से यह देख और यह वाली धनाईल है थोड़ा सा बलरी है व्र इसगित सक्थे सी ए दिख रहा है आपको ओशन भी दिखेगा आपको दिखो अटलांटिक ऊशन, पैसिफिक ऊशन, पानी ऊशन मतलब underwater, साउथ अटलांटिक ऊशन ठीक है यहाँ पर इंडियन ऊशन है हना यह पैसिफिक ऊशन है ठीक है इस तरीके से यहाँ पर हमें है ठीक है इतना मतलब वाटर देख रहे हो कितनी जगे पानी है अभी हो सकता है मैंने फिर भी कहीं नहीं लगाया हो मुझे दिखनी रहा होगा क्लियर बड़ आप खुदी सोची यह लेक है तो लेक याने भई आप सोच लो इतना मतलब वाटर बोसुट इतना सारा हमारे कंट्री में हमारे अ depend क्रसियंग में थेक है फिर हुआ आया समझ के साथ हमारे चाप्टर का ओवर व्र ईव और बहूत ही बहतरीन सा इंट्रोडक्शन एंड होता है बेसिक जानकरी हमने ली कि water cycle क्या होती है हाना ocean में water कितना क्या है मतलब ocean का water कैसा है हाना कितना water कहा का जो हमें मिलता जो fresh water है मतलब useful है यह सब हमने देखा तो I hope आपको अच्छे समझ में आया होगा और एक बहुत ही important चीज आपको समझ में आई होगी कि जो water है earth में वो कभी भी ना increase होता है ना decrease होता है जितना सालों पहले था सदियों पहले वो उतना आज भी है और सदियों बात उतना ही होगा तो यह बड़ी interesting जानकरी थी कैसी लगी? कॉमें उजे बताना introduction कितना समझ में है, कितना नहीं आए यह भी ज़रू बढ़ताना और like करने में कोई कंजूसी मत करना इसे के साथ यह video end होती है अगर आप और भी video के lectures दिखना चाहते हैं तो आप Magnet Trains के YouTube चैनल application और website पे देख सकते हैं e-notes और e-books की link आपको description box में available है यह सारे high quality के courses है आपको अच्छी quality में और 100% free available है आप हमें अधर प्राइटफार्म पर भी follow कर सकते हैं Facebook, Instagram, X, Telegram और WhatsApp पे जादा सेदा like कीजे जादा सेदा शेयर कीजे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूले अपना ख्यार रखें Thank you so much for watching